दोस्तों, भारत की दिग्गज कंपनी Tata Group ने अपना सबसे बड़ा कदम चल दिया है भारत की इलेक्ट्रॉनिक इंडस्ट्री को एक नई दिशा में आगे बढ़ाने के लिए। इसीलिए Tata Group ने डिसाइड किया है कि अगले एक साल के अंदर करीब पाँच से दस बिलियन यूएस डॉलर की इन्वेस्टमेंट की जाएगी और एक नए प्लांट को सेटअप किया जाएगा और एक साल के अंदर ही इस प्लांट से इलेक्ट्रॉनिक्स या फिर कहें सेमीकंडक्टर्स का प्रोडक्शन शुरू हो जाएगा। और इंटरेस्टिंग चीज़ यह है कि Tata Group ने दो बड़े ताइवान के प्लेयर्स के साथ में पार्टनरशिप की है भारत के अंदर चिप्स के प्रोडक्शन के लिए और इस डील से पहले ही Tata Group को लैंड दिया जा चुका है जहां पर इस नए प्लांट को सेटअप किया जाएगा। तो क्या है पूरी रिपोर्ट, आइए आज के इस वीडियो में जानते हैं। बस हमें सपोर्ट करने के लिए इस वीडियो को छोटा सा लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। दोस्तों, Tata Group की दो बड़े ताइवान के इलेक्ट्रॉनिक प्लेयर्स के साथ में बातचीत शुरू की जा चुकी है और इसे एक महीने के अंदर ही फाइनलाइज कर दिया जाएगा, जिसमें पहली कंपनी है पीएसएमसी जिसका नाम है power chip semiconductor manufacturing corporation और दूसरी है यूएमसी ग्रुप। ये दोनों ही अपने अपनी फील्ड में दिग्गज प्लेयर हैं सेमीकंडक्टर्स के लिए और ये अलग अलग ब्रांड्स के लिए चिप्स को मैन्युफैक्चर करने का काम करते हैं। सेमीकंडक्टर चिप्स की बात की जाए तो आज के समय में किसी भी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस को इनके बिना ऑपरेट कर पाना नामुमकिन है। एक स्मार्टफोन से लेकर के स्मार्ट वॉच, बड़े-बड़े सुपर कंप्यूटर से लेकर के छोटी सी ऑटोमेटिक मशीन के लिए भी सेमीकंडक्टर चिप का इस्तेमाल किया जाता है। और आज के समय में इनकी डिमांड इतनी ज़्यादा है कि जिन देशों ने इस इंडस्ट्री पर मोनोपोली क्रिएट कर ली है वो आज वर्ल्ड लीडर कहे जाते हैं, जिसमें आपने ताइवान और कोरिया का नाम जरूर सुना होगा। फिलहाल Tata Group के इस प्रोजेक्ट की बात की जाए तो Tata Group का कहना है कि हम इंपोर्ट पर अपनी डिपेंडेंसी को कम करने के लिए इस नए प्लांट पर काम शुरू कर रहे हैं। इस प्लांट के अंदर 65 नैनोमीटर, 48 नैनोमीटर एंड 28 नैनोमीटर्स के लिए इलेक्ट्रॉनिक चिप को तैयार किया जाएगा, जिनका mainly use graphic units, consumer electronics and IoT devices के अंदर किया जाता है। एक साल में tata के इस नए प्लांट से करीब पच्चीस हजार वेफर्स को प्रोड्यूस किया जाएगा और 700 से 1000 सेमीकंडक्टर चिप्स डेली बेसिस पर प्रोड्यूस होंगी। जैसा कि हमने बताया कि लैंड को ऑलरेडी धोलेरा यानी गुजरात के अंदर फाइनलाइज किया जा चुका है, जहां पर इस प्लांट को सेटअप किया जाएगा। Tata Group के इन्वेस्टमेंट का प्लान है कि इस प्रोजेक्ट में करीब पाँच से दस बिलियन यूएस डॉलर की इन्वेस्टमेंट की जाएगी और इसे इसी साल फाइनलाइज कर लिया जाएगा ताकि नेक्स्ट ईयर से पहले पहले यहाँ पर चिप प्रोडक्शन पर काम शुरू हो जाएगा। और यदि एक बड़े एडवांटेज की बात की जाए तो Tata Group का कहना है कि इंडियन सेमीकंडक्टर मिशन के तहत इन्हें करीब फिफ्टी परसेंट सब्सिडी मिलने वाली है ऑन the investment. इसके अलावा fifteen to twenty five percent vary करता है स्टेट वाइज, जहां पर इन्हें और ज़्यादा सब्सिडी मिलने वाली है, यानी कि अराउंड बोला जाए तो सेवेंटी फाइव परसेंट सब्सिडी मिलने वाली है ऑन the total investment, यानी कि सीधे सीधे इस प्लांट को सेटअप करने के लिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया बहुत सपोर्ट करने वाली है। और इससे पहले भी हमने देखा है कि भारत के इलेक्ट्रॉनिक इंडस्ट्री में नया बूम देखने को मिल रहा है। ताइवान की कंपनी टावर सेमीकंडक्टर ने भी प्रपोजल दिया है कि वो भारत के अंदर करीब नाइन बिलियन यूएस डॉलर की इन्वेस्टमेंट करके एक नए प्लांट को सेटअप करेंगे, सो that Bharat के अंदर इलेक्ट्रॉनिक्स का प्रोडक्शन बड़े स्केल पर किया जा सके। फिलहाल Tata Group के इस नए डिसीजन और आप क्या सोचते हैं हमें कमेंट्स में जरूर बताइएगा। भारत के ऐसे ही यूजफुल एंड इन्फॉर्मेटिव वीडियोस पाने के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। मिलेंगे हम आपको एक नई और इंटरेस्टिंग वीडियो में, तब तक के लिए वंदे मातरम, भारत माता।